साथियों नमस्कार। साथियों आज की वीडियो में बात करेंगे लिहोसिन के बारे में और उसके साथ लगने वाले टेबूकोनाजोल के बारे में। बहुत सारे किसान साथियों को एक बात की विशेषकर कंफ्यूजन है कि क्या हमें लिहोसिन के साथ टेबूकोनाजोल मिलाना चाहिए या नहीं मिलाना चाहिए, मिलाएं तो कितनी मात्रा में मिलाएं, लिहोसिन की कितनी मात्रा हमें लगानी चाहिए और किस अवस्था में लगानी चाहिए और क्यों लगानी चाहिए उसी अवस्था में, ठीक है, इसके बारे में आज बात करेंगे। बहुत ज़्यादा सीरियस वीडियो है, समझने की कोशिश करें कि किस अवस्था में हमारे लिए ये चीज़ें अच्छी रहेंगी, ठीक है। साथियों सबसे पहले बात करते हैं लिहोसिन की कि लिहोसिन है क्या। तो देखिए लिहोसिन एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का मतलब होता है कि जो पौधा एक साथ लंबा लंबा बढ़ने लगता है, फूल पर फोकस नहीं करता, उस पौधे की लंबाई को रोकने का काम प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर करते हैं। लिहोसिन भी सेम वही काम करता है। अब गेहूं में बहुत सारी वैरायटियां लंबी बढ़ जाती हैं, 100 सेंटीमीटर से लंबा बढ़ने के कारण उनके गिरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। हमें ज़रूरत होती है वहाँ पर उनकी लंबाई को रोकने की, ठीक है। अब अगर गेहूं की लंबाई को हम सही समय पर रोकते हैं तब तो ठीक है, अगर उसको वनस्पतिक विकास की अवस्था से पहले पहले रोक देते हैं तो फिर वहाँ पर नुकसान भी हो सकता है, या फिर फूल आने की अवस्था में रोकेंगे तो भी वहाँ पर नुकसान होगा, क्योंकि फूल की लंबाई तो प्रॉपर बढ़ ही गई जितनी बढ़नी थी, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि इसकी लंबाई को रोकने से इस पर प्रभाव क्या पड़ता है। जो पौधा हमारा लंबा बढ़ रहा होता है उसकी जब हम लंबाई को रोकते हैं तो एक नेचुरल तरीके से रुकती है लंबाई, तब तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जब वो लंबाई हमारी किसी दूसरे प्रोडक्ट के ज़रिए से रोकी जाती है तो पौधे में थोड़ा पीलापन आने लगता है, पत्तियों में थोड़े स्पॉट आ सकते हैं, तने में भी कहीं कमजोरी होती है, तो ये सारी समस्याएं पौधे के अंदर आती हैं, ठीक है। अब ये जो समस्याएं हैं इनको ख़त्म करने के लिए हमारे पास में एक ही विकल्प होता है, वो होता है फंगीसाइड लगाना, क्योंकि किसी भी दवा के नेगेटिव इफेक्ट को कंट्रोल करने के लिए फंगीसाइड लगाए जाते हैं, क्योंकि फंगीसाइड से वो नेगेटिव जो रिजल्ट होते हैं वो कंट्रोल हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर फिर हमें टेबूकोनाजोल लगाना पड़ता है, जिसके ज़रिए से पत्तियों में आने वाले स्पॉट जो भी होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तने में कहीं स्पॉट आता है वो ख़त्म हो जाता है, या पौधे पर कहीं भी थोड़ा बहुत पीलापन होता है उसे भी वो कंट्रोल कर लेता है। अब बात करते हैं कि जब हम लिहोसिन लगा रहे होते हैं तो अवस्था पौधे की क्या होनी चाहिए और उसी अवस्था में क्यों लगाना चाहिए। तो देखिए लिहोसिन लगाने का सही समय होता है जब पौधे में पहली गांठ बने। अगर पौधे में गांठें नहीं बनी हैं तो आप लिहोसिन ना लगाएं यहाँ पर। उसके पीछे कारण क्या होता है कि लिहोसिन एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, वो फूल में और फल में जो पौधे के पोषक तत्व होते हैं उन्हें भेजने का काम करता है, यानी ट्रांसपोर्टर का काम भी करता है। तो अब अगर तने में गांठ नहीं बनी है तो कहीं ना कहीं गोभ में बालियां भी नहीं बनी होंगी, ठीक है। अगर मानो गांठ बनी है तो गोभ में छोटी मोटी बाली की बाली का निर्माण होने लगता है पौधे के अंदर। इसलिए उस बाली के जो बाल बन रही होती है उस बाल में वो उसके जो पोषक तत्व होते हैं उन्हें भेजता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें फ़ायदा क्या देखने को मिलता है कि जो पौधे के अंदर पोषक तत्व हैं वो दाने के अंदर जाने लगते हैं, धीरे धीरे ही सही वो पहुँचते रहते हैं। तो इसका हमें लाभ क्या मिला कि जो भी प्लांट को रोका हमने, पौधे की लंबाई को रोका, उसमें जितनी भी एनर्जी ताकत थी वो हमारे दाने में धीरे धीरे जाने लगती है। अब बहुत सारे किसान साथी कहेंगे दाना बन कहाँ रहा है, बालियां हैं कहाँ। तो देखिए जब गांठ बन जाती है तो एक छोटा सा बाली का निर्माण हमारे पौधे के अंदर होने लगता है। उसी अवस्था से हमारी बालियां ऊपर बढ़ी होने लगती हैं और बढ़ने के बाद में वो आगे हमारी बालियां आगे नज़र आने लगती हैं, गोब में दिखाई देने लगती हैं। तो हमें इसको 55 से 60 दिन पर जब पहली गांठ दिखाई दे उस समय पर इसका स्प्रे करना चाहिए, उन्हीं खेतों में करना चाहिए जिनमें कि पौधे की लंबाई ज़्यादा हो रही है, ठीक है। अब बहुत सारे किसान साथी कहना चाहते हैं कि कितनी मात्रा इसकी और टेबूकोनाजोल कितने परसेंट लगाना चाहिए, या अगर लिहोसिन ही हम अकेला लगा दें तो उससे कोई नुकसान होगा या नहीं होगा। हाँ बिल्कुल बात करते हैं इस पर। देखिए अगर हम आ, मात्रा की बात करें तो लिहोसिन 250 ml ले लो और इसकी आधी मात्रा आप यहाँ टेबूकोनाजोल की मिक्स कर सकते हो, यानी 125 ml काफ़ी रहेगी, ठीक है। मिक्स करके आप स्प्रे दे सकते हैं। दूसरा एक पॉइंट है यहाँ पर कि अगर हम खाली लिहोसिन का स्प्रे कर देते हैं तो हमें क्या रिजल्ट देखने को मिलेंगे। देखिए पौधे की लंबाई रुक जाएगी, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर पौधे पर पीलापन आता है या नेगेटिव इफेक्ट आते हैं तो वो नेगेटिव इफेक्ट संभल नहीं पाते, क्योंकि बालियों का निर्माण होने लगता है और फिर आगे हमें समय कम मिल पाता है, ठीक है। बहुत सारे किसान साथी पूछना चाहते हैं कि एक बार स्प्रे करें या दो बार स्प्रे करें। अगर आप 55 से 60 दिन पर एक बार स्प्रे कर देते हैं तो एक स्प्रे आपको जब झंडा पत्ता निकल रहा हो, ठीक है, झंडा पत्ते के समय पर आपने देखा होगा कि पौधे की लंबाई तो बढ़ जाती है पूरी, और पौधे की लंबाई बढ़ने के बाद जो बाली के और लास्ट गोव के बीच की जो नली होती है, आपने देखा होगा जब हम उस नली को खींचते हैं तो वो बहुत लंबी निकलती है, है ना। तो उस लंबाई को भी कम करना हमारे लिए ज़रूरी होता है। तो इस अवस्था में क्यों लंबाई को कम कर देंगे तो जो झंडा पत्ता पोषक तत्व बनाता रहता है, यानी लास्ट तक वो जितना भी प्रकाश संश्लेषण के जरिए से अपना भोजन बनवाएगा उसको बालियों में ट्रांसफर करता रहता है। अगर नली लंबी हो जाएगी तो पौधे की लंबाई ऑटोमेटिक और ज़्यादा बढ़ जाएगी और उसको भेजने में, पौधे को बालियों तक भेजने में समस्याएं होंगी, तो उस नली को भी हमें छोटा करना होता है। इसके लिए हमें जब बालियां गोभ में आ रही हों उस अवस्था में एक स्प्रे इसका और भी देना चाहिए, उससे हमें और भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। साथियों, यहाँ पर बहुत सारे किसान भाई पूछना चाहते हैं कि एक तो हम 55 से 60 दिन पर जब स्प्रे दें तो उससे हमें क्या लाभ देखने को मिलेगा। देखिए, पौधे की लंबाई तो कम होगी, जनरल सी बात है, ठीक है। उससे अगर पौधे में गुंजाइश है कहीं फुटाव लाने की तो उससे फुटाव भी पौधे के अंदर ज़रूर आएगा। इससे आपको और भी अच्छे रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। साथियों, आशा करता हूँ आप मेरी बात समझ पाए होंगे और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, इस वीडियो को दूसरे किसान साथियों के साथ में शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।